लगता है तुम भूल गई हो अश्विन पूर्णीमा आज ही है रात हो चुकी है और थोड़ी ही देर में सबसद आने लगेंगे ये सब अपने महराज से मिलना चाहते हैं न तो आज हीने इनके महराज अवश्य मिलेंगे सुनो कुछ दीबदन बुझा दो महल में प्रकाश कम से कम होना चाहिए विशेश रूप से महराज के सिहासन के चारोर स्री हरी नारायन भगवान की महिया या तो पुरक गाउन आयो है मेरे मित्र भी आयो हैंगे न पर देख लाला अतिक दूर मती जाना पस महिया इत्ती दूरी जाओंगो कि आप्ता कान मेरा स्वर सुन पाए और आक्षे मुझे देख पाए मुझे पतो है महिया चाहााााााााााा! अजयाँ! चंद्रद एपधार के है चलो, हम सब खीर का प्रशाद उनके प्रकाश में रख दें। हाँ, चलो मां क्या हो रही हो है? सब खीर को चंद्रमा की प्रकाश में रख रहे हैं। ऐसा क्यों? ताकि खीर प्रशाद और अधिक मीठी और पोस्टिक हो जाए। चंद्रदेव का स्वाल मीठो उठते हो है क्या? हाँ! और गुड से भी अधिक मीठा। तब भी सब रात में पंची उठके चंद्रदेव तक जाते हैं। उनकी मीठास का स्वाल लेने। मैंने अपने जड़ों किस्ते देखू है? अब जी का अन्हा के एरो है, तो सत्य ही हो वो। लगता है हमारे साथ आज भी उफास होने वाला है। आज भी महाराज कंज के दर्शन नहीं होंगे। यह अनुचित है, महाराने ने आश्वासन दिया था हमें। हाँ, बिना महाराज के दर्शन के कोई वापस नहीं लोटेगा। आज हम महाराज से मिलकर ही यहां से जाएंगे। हम जानना चाहते हैं कि महाराज जीवित हैं या नहीं। हाँ, हम महाराज से दर्शन ही जाएंगे। तो आपको पतो है, चंद्र देख खेर को और मीठा कैसे बनाते हैं। तुम दोनों तो अंक से बड़े हो, तुम्हें पतो है। मुझे के वरित्ता पतो है, कि जब यह खेर खाने को मिलती है ना, तो बहुत स्वादिश और मीठी भी लगती है। लगतो है, अब मुझे ही जाफिर पतो करनों पड़ेगो। समय आग्यों है कि बता लगायों जाए। चंद्र देख इस खेर को मीठा कैसे बनाती है। काना, वा मज्जाना, सुबाई डाट पढ़िये, फिर से पढ़ जाएगी। शिंता मत्ती करो दाओ, आप सब बस मेरे पीछे रहना। आज हम सब चंद्र देख का रैस बता लगा के रहेंगे। क्यों मित्रो। ठीक है, मैं अकले ही पता लगा लूँगो। केवल उपर से तु चंद्र देख को प्रकास आ रही हुए। कहिए खिर, इसी से तु मुझी ना हो रही। काला क्या कर रहा है। देख रहा था, चंद्र देख का स्वाद मीठा है क्या। पर हिस में तो कोई स्वाद ही ना है। श्रीमन नारायन नारायन हरी हरी। तेरी लीला सबसे न्यारी न्यारी हरी हरी। भजमन नारायन हरी हरी। जय जय नारायन हरी हरी। महिया, चंद्र देव जय नारायन हरी। महिया, चंद्र देव जय ने गिर गए। शिकर चलो ना महिया। जय क्या के रोए लल्ला। महिया, आप चल के देखो तो सही। चंद्र देव कुछ हो जाए ना। लल्ला। चलो ना महिया। यह दिखो बैया, चंद्रदेव आप सब असरी की हूँ, चंद्रदेव को बचाओ ना काना, चंद्रदेव तो वहाँ है लल्ला देख वहाँ भी और यहाँ भी दो दो चंद्रदेव है क्या ना लल्ला, चंद्रदेव तो एक ही है पर जित तुझसे इता प्रेम करते हैं न, तो जब तू आकास में देखतो है तो तुझे दिखते हैं, और जब तू नीचे देखतो है, तो जल में भी दिखते हैं प्रतिवें मैं लल्ला हां उससे इत्ता प्रेयंद करते हैं ये तो मैं इन्हें अपने हाथों में देखर देखूंगा हाथ में लेके जे तो संभवना है जब ये इसमें समा सकते हैं तो मेरे हाथों में क्यों ना सकते मुझे इने चूना है मैया ऐसा हट मत कर काना पर क्यों मैया पर आप मुझे किसी बात के लिए मना ना करती फिर अभी क्यों कर रही हो जा क्या रहो काना देखो न जी, चंद्रेव चाहिए इसे हाथ में पकड़ने के हट करके बैठ हुए काना, मैया सही गह रही है चंद्रेव कोई हाथ में लेने की वस्तू ना है मैया को जो मुझे इत्ती थोटी से इच्छा भी ना मानने तो मुझे यहार आई क्यों जाओ, मुझे आपसे बात ने करने ललला, तुझे तो पतो है ना तेरे मैया तुझे बात किये बिना एक चंड भी ना रह सकती मैं आपसे तब ही बात करूंगो जब आप मुझे चंददीव लाके दोगी तब तक तो ना आपके पास आऊंगो और ना ही प्रशाद काऊंगो हाँ नहीं तो ललला अब मैं इसे चंद्रदेव कहां सुला के दूँ प्राप्ति अब तुम क्या करोगी कैसे मिलवाओगी नसब को महराज से पूरा राज दर्बार भरा हुआ है सब महराज की प्रतिक्षा में आतुर है और कुछ सवासदों को तो ये भी संदे है कि स्वामी जीवित है भी या नहीं तो फिर चलो मिलते हैं उनसे प्राप्ति वो तुम्हारे नहीं महराज के दर्शन करना चाहते है चल है ये हाँ हाँ चल है ये हमें महराज से मिलना है अपने आश्वासन दिया था कि आज रात हम महराज कंच से अवश्य मिल पाएंगे तो कहां है वो महराज कंच की महराज कंच की बाराज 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 कंच की महराज गंच्गी जेग! असंभाव को संभाव कर दिया तुमने किन्तु कैसे प्राप्ती? मैंने कहा थाना ये सब महराज से मिलना काते है तो इन्हें इनके महराज अवश्य मिलेंगे। आप खड़े-खड़े क्या देख रहे हो। कुछ सुझाओ तो अरे मैं क्या कहूँ। चंदरदेव कोई गेन थोड़ी ना जो उसके हाथ में लाकर थमा दू। मुझे भी कचो सूझ ना रहो। चंदरदेव कोई गेन थोड़ी ना जो उसके हाथ में लाकर फमा दू। मुझे भी कचो सूझ ना रहो। अर्मुझे सूझ गयो और समझ में भी आ गयो कि मुझे क्या करनू तकर करनू है.? क्या करनू है? तस्तूरी, सुन। कान्हा जब तक आप मुझे चंद्र दिम नहीं दोगे मैं आपसे बात ना करूंगो इसलिए तो बुला रहे हूं लला आजा ले ले अपने चंद्र देव हची नहीं आ लला चंद्र देव को हाथ में पकड़ने के लिए तयार है ना लला जो सारे जक्की लीलाओं का संचालन करते हैं उनकी मैया उनहीं के साथ आज लीला कर रही है कोल कोल चंद्र देव देखो मेरे पास क्या है पर चंद्र देव तो चो मुह मीठो करनो है तुमुह बंद करनो होगो आजा लला खा ये सच्ची में चंद्र देव है ना मैया हाँ लला अर्समान में सच्ची के चंद्र देव पर इसमें और अब मेरे आप में मैया में का साथ छक लो खान के गोले को तो चखी सकतो है लला मैया ये तु सच्ची में बहुत मिठा है मैं अपने सखाओं को भी चखा दूँ अवस्च लला अपनी जो भी वस्तू होती है उसे दूसरों के साथ मिलबाट के ही उप्योग करनो चाहिए चाह आज तो खान की गेंदे बचा लो चले क्रिष्ण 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 महाराज कुछ बतले-बतले से लग रहे हैं न? संभव है कई वर्षों की तपस्या के काराण ऐसा लग रहा हो? अश्विन पूर्णमा की राद, जब सब लोग चंद्रदेव के दर्शन के लिए व्याकुल होते हैं आप सब मेरे दर्शन के लिए तड़प रहे थे और वो तड़प इतनी थी, कि उसने मेरी तपस्या, वर्षों की तपस्या भंग कर दी वेसे, ये तपस्या मैं किस के लिए कर रहा था? आप सभी के लिए ताकि आपके महराज और शक्तिशाली हो जाएं और उस विश्णु अव्तार का बद्ध कर सकें पर मेरी महरानियों ने मुझे बताया कि मेरा एक फक्त ऐसा भी है जो मुझसे मिलने के लिए इतना व्याकुल है कि उसके बारे मैं जानकर मेरे मन में उससे भेख करने की इच्छा जागुदी और फिर क्या था? मैं अपनी वर्षों की तपस्या बंग चरके यहां आ गया किते मीख्यों अस्वादेते चन्यवदेव एक बार आल में जाते तो अधियते अंदर जाजातो इसमें ते को चन्दरेव है चन्दरेव आप तो मैया के हात में आ गये थे तो मेरे हातों में क्यों नहीं आ रहे हो? लाला मैया यह मेरे पास क्यों नहीं आ रहे है? क्या मुच्छी न प्रेम नहीं है? चल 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 भीतर सदानेंची पाठ सुनाने वाले तुझे जानना था ना अस्विन पूलेव के बारे में अश्विन पूर्णिमा या शरत पूर्णिमा इसका केवल इसले महतों नहीं है कि अब वर्षा रितु का समापन हो रहा है बलकि इसले महतों है कि आज रात ही चंदरदेव के प्रकाश में मैया लक्षमी धरती पर आवतरी थुलती अम यह लक्षमी की पूजा करके उनके प्रियक्षीर को प्रसाद के रूप में चलानों है मा नक्षमी अवतरित हुई धरा पर प्रभु के दर्शन को आई पर देख चंदर पर ध्यान प्रभु का मा अचरज से मुसकाई अद्भुत प्रभु मैं आपके दर्शन के लिए आई हूं और आप चंद्रदेव के दर्शन के लिए उत्साहित है परंतु मुझे आपके दर्शन मिल गए मेरे लिए इतना ही परियापत है चंद्रदेव तो फिर से आगए तो वो क्या था जो मैंने चक्खा था लक्ष्मि मय यह के पूजा के पस्चा अब हम चंद्रदेव की फूजा करेंगे ताकियोः के प्रसाद पर अपना अमृत्त तो बरसा कर हम सब को अपना आशिरवात क演ा अब हम सब खड़े होकर चंद्रदेव के दर्शन करेंगे और उनका आशिरुवाद लेंगे अरे चांद्रदेव कहा गए अभी तो यही आकास में चमग रहे था सब यहाँ है तो काना कहा गए हो दिखने ही रहा है अरे चांद्रदेव कहा गए है